नमस्कार दोस्तों, हेल्पफुल चैनल में आप सभी का स्वागत है। आज दोस्तों मैं सबको आपको कुंडली के ग्यारहवें भाव के बारे में बताऊंगा। ग्यारहवां भाव आपकी इच्छा का भाव होता है कि आपकी इच्छा कब पूरी होगी, आपका काम कब बने होंगे। दोस्तों प्लीज़ चैनल को देखने से पहले प्लीज़ उसको सब्सक्राइब कर दीजिए। इस चैनल को सब्सक्राइब करने से आपको काफ़ी हद तक नई नई जानकारियाँ मिलेगी। मेरी एस्ट्रोलॉजी की डिफरेंट अप्रोच है और प्लीज़ जो भी क्वेरी, कोई भी समस्या हो कमेंट्स बॉक्स में कर दीजिए, मुझे मेल कर दीजिए। मेरी mail ID Nitin five four nine at the rate Gmail dot com है। प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब जरूर करिए। सब्सक्राइब करने से आपको मेरी नई नई वीडियो मिलती रहेंगी। दोस्तों मेरा आज यहाँ अलेवेंथ हाउस में आते हैं तो मैं आपको अलेवेंथ हाउस की कुछ बताऊंगा कि आपकी इच्छाएं, आपकी नौकरी, आपका जॉब, आपका भाग कब आपके साथ काम करेगा और किस दिशा में आपका भाग काम भी करेगा। इलेवेंथ हाउस से ये भी मैं आपको बता दूंगा कि आप किस दिशा में आपका भाग उदय होगा और किस दिशा में आप सफल होंगे। तो सबसे पहले हम लोग इलेवेंथ हाउस की तरफ चलते हैं। ये इलेवेंथ हाउस है, जैसे यहाँ से ये टेंथ, ये इलेवेंथ हाउस है और ये ट्वेल्व और ये वन। तो अगर हम इसको देखेंगे तो यहाँ पे से देखिए टेंथ हाउस जो ये होता है नौकरी का होता है और नाइन्थ हाउस जो भाग का होता है, इलेवेंथ हाउस आपकी इच्छा, इनकम, यहाँ से आय का भी देखा जाता है। दोस्तों सबसे पहले हम देखते हैं कि इलेवेंथ हाउस का जो मालिक होता है वो इस कुंडली के किस घर के भाव में बैठा है। क्या इलेवेंथ हाउस का जो मालिक होता है कुंडली के हर भाग में बैठने पे अलग-अलग वो, वो आपका फल देता है। जैसे कि इलेवेंथ हाउस का मालिक, यहाँ पे इलेवेंथ हाउस आती कुंभ राशि, इसका मालिक होता है शनि। अगर यहाँ पे शनि यहाँ पे पहले हाउस में बैठने का तो वो व्यक्ति का जो भाग्य होगा, जो इच्छाएं होगी, वो व्यक्ति की खुद अकेले दम पे ही पूरी होगी, क्योंकि इस, इस घर का मालिक सूर्य होता है और सूर्य और शनि कभी आपस में पड़ते नहीं है, तो वो दोनों डिफरेंट अप्रोच हो जाएगी और वो लड़का या इंसान या व्यक्ति, महिला, वो अपने दम पे ही सब कुछ पाना पसंद करती है। सेकंड हाउस, ये उसके, ये अगर यहाँ बैठता है तो उसका ये धन भाव भी होता है और कुटुंब का भाव होता है, यानी वाणी का भी भाव होता है। तो व्यक्ति अपने वाणी या कुटुंब या अपने घर परिवार से सेल्फ हेल्प, हेल्प लेके वो अपनी इच्छाएं उसकी पूरी होती हैं। थर्ड हाउस होता है भाई ब्रदर का होता है, छोटे भाइयों का, मित्रों का भी होता है, तो ये उनके थ्रू अपनी सफलता है। चौथा हाउस होता है माता का घर होता है, सुख कारक होता है, संपत्ति कारक होता है, भूमि भवन का होता है कि कभी कभी लोग देखते हैं कि आप लोग अपनी माताओं के पद से बहुत संपत्ति पा जाते हो, या फिर जैसे आपने कुछ मकान खरीदा तो अब आपकी सक्सेस हो गई। पांचवा होता है शिक्षा के दल, पांच शिक्षा होता है, माता पिता होता है होता है तो उसके बल भी आप लोग पा सकते हो। छठा होता है शत्रु भाव होता है, रोग होता है, यानी कि अब तो रोग से तो पाओगे नहीं आप लोग सफलता, ये शत्रुओं के बल पे भी आपके कुछ कुछ काम बन जाते हैं। सातवां होता है पत्नी का भाग होता है, इसके थ्रू आपके भी काम हो सकते हैं, जैसे शादी हुई आपका काम बनने लगे। एट्थ हाउस होता है सीक्रेट, यानी कि आप आपको अचानक अचानक कुछ मिल जाता है। नाइन्थ हाउस लक में, यानी कि लक आपका साथ दे रहा है हर चीज़ में। टेंथ हाउस अपने जैसे नौकरी में आपको मिल गया, यानी कि अब कुछ ज़्यादा मेहनत नहीं करनी पड़ी, आपका काम पूरा। इसका भाव बटा तो अपने आप इच्छाएं पूरी होती हैं, सोचोगे तुरंत पूरी जाएंगे। ट्वेल्थ हाउस में ये किसी बाहरी व्यक्ति के द्वारा आपकी इच्छाएं पूरी होती हैं। तो अब हम लोग ये देखते हैं कि कहाँ कहाँ पे क्या बैठा है इसका वाले। अब है, उच्च का बैठा है कि नीच का बैठा है, उच्च। और ये सब तभी चीज़ लागू होंगी जब ये जब इसके फ्रेंडली प्लेनेट बैठे होंगे, तब ये फ्रेंडली राशियों में बैठे होंगे। इस हाउस का मालिक अगर इसमें फ्रेंडली राशि में बैठेगा तभी आपके अनुकूल परिणाम होगा। थोड़ा सा अगर शत्रु राशि में बैठेगा तो रिजल्ट उल्टा भी हो जाएगा, डिफिकल्टीज आप बढ़ जाएंगी। तो दोस्तों सबसे पहले आपकी इच्छा तभी पूरी होगी जब ये हम लोग नाइन, टेन और अलेवन, ये अगर हम ध्यान से देखेंगे तो ये एक ट्राइंगल दिख रहा है, बाकी सब चीज़ को पूरी कुंडली को छुपा दो तो ये पूरा ट्राइंगल दिख रहा है दोस्तों, हैं ये ट्राइंगल पूरा दिख रहा है। इस ट्राइंगल को अगर हम लोग छुपा देंगे तो हम लोग ये देखेंगे कि जैसे ये ट्राइंगल पूरा छुप जाता है, तो ये अगर ये सारा ट्राइंगल पूरा छुपा हुआ है तो आप देखिए नाइन टेन अलेवन, यानी कि यहाँ से इसको क्रेन मान लीजिए पोजीशन, तो वन टू और वन थ्री, तो ये ट्राइंगल है। इस ट्राइंगल का कॉम्बिनेशन इसे भाग से नौकरी मिलेगी, नौकरी से इच्छाएं पूरी होंगी। जब आपके पास भाग अच्छा होगा तब नौकरी अच्छी, पैसा, बिजनेस होगा, तभी आपकी हर इच्छाएं पूरी होंगी। इन तीनों का आपस में कोरिलेशन बहुत अच्छा होना चाहिए, ठीक है दोस्तों। अगर इन दोनों का, इन तीनों का आपस में कोरिलेशन अच्छा होगा, आपकी ज़िंदगी स्मूथ चलती रहेगी। नाइन्थ भाव आपका परिवार का, पिता का, भाग्य भाव का होता है दोस्तों। यहाँ पे नाइन्थ भाव में अब बैड प्लेनेट नहीं बैठने होने चाहिए। अगर बैठते हैं तो आपकी जीवन में बहुत सारी प्रॉब्लम आना चालू हो जाएगा, क्योंकि व्यक्ति की लाइफ स्मूथ तभी चलेगी जब ये तीनों चीज़ अच्छी होंगी और तीन यहाँ पे या तीनों राशियाँ ठीक होंगी और इसका मालिक जो होंगे वो काफ़ी अच्छी पोजीशन पे होंगे। तो दोस्तों आप लोग ट्राई करिए, देखिए अपनी इस राशि यहाँ पे कौन-कौन से हैं प्लेनेट्स हैं। दोस्तों अगर कोई भी प्रॉब्लम हो तो प्लीज़ पूछ लीजिए, कमेंट्स कर दीजिए कमेंट्स बॉक्स में दोस्तों। तो ये रहा था मेरा आज के आज की वीडियो। अगर दोस्तों आपको अच्छी लगी प्लीज़ लाइक करिए, सब्सक्राइब कर दीजिए। नेक्स्ट वीडियो में ट्वेल्थ हाउस के बारे में बताऊंगा और बहुत ही जल्दी मैं आप लोगों को एक ऐसी प्रॉपर्टीज़ बताऊंगा कि कुंडली को देख के आप लोग जान जाएंगे किस समय में किस समय में क्या आपका हो जाएगा। मैं आपको ये भी बता दूंगा कि हर प्लेनेट्स किस एज में आपको उस मदद करेगा, अगर बैड है तो किस एज में वो बैड करेगा और अच्छा है तो प्लीज़ लाइक करिए, सब्सक्राइब करिए, चैनल को सब्सक्राइब करिए। थैंक यू दोस्तों, और अपनी क्यूरीज और कमेंट्स जरूर लिखते रहिए। कैसी लगी वीडियो आपको, धन्यवाद दोस्तों। प्लीज़ हेल्पफुल चैनल को सब्सक्राइब जरूर करिए। धन्यवाद दोस्तों।